वाले इंडिया वर्सेस बांग्लादेश के बीच में होने वाला इसके पहले ओडीआई मैच के बारे में एक एक प्ले का पूरा पूरा एनालिसिस बताऊँगा, कौन किस नंबर पे बल्लेबाजी के आएगा, कौन कितने ओवर बॉलिंग करके देने वाला है। इस मैच का आपको लिए पिच रिपोर्ट क्या होगा, प्लेइंग इलेवन क्या होगा, प्लेयर्स बदल क्या होगा, दो से तीन रिस्की प्लेयर्स के बारे में बात करेंगे जो कि आपको इस मैच से ईजिली मिनी जेल तो छोड़ो ग्रैंड लीग वॉन कराने में मदद कर पाएँगे। स्मॉल लीग में आप कैसे परफेक्ट टीम बना सकते हो, कौन सी टीम ये मैच जीत सकती है, सभी चीज़ों के ऊपर वन बाय वन बात करेंगे। बस अगर आप हमारे चैनल को पर नए आए हो, पहली बार आए हो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आपके लिए फ्री का लाल बटन है, इसके लिए हम बहुत ज़्यादा मेहनत करते थे, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलना। उसके अलावा अगर आपको टॉस हो जाने का लाइनअप आ जाने का तो हमारी खुद की फाइनल टीम से हो, जिस भी टीम से मैं खुद इस मैच के अंदर पैसे लगाऊँगा, तो फिर आपको हमारे टेलीग्राम सर को ज्वाइन होना पड़ेगा, जहाँ पे ज्वाइन होना आपके लिए एकदम फ्री है। हमारे टेलीग्राम सर का लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में अक्सर सबसे बड़ा पिन किया हुआ देखने को मिल जाएगा। नाम ले तो आप सीधे सीधे कमेंट करके पूछ लेना, उसका भी आपको रिप्लाई मिल जाएगा, यानी कि आपके पास लिंक भेज दूंगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस मैच के पिच रिपोर्ट के बारे में। जो मैच होने वाला है ना, ये होने वाला है बांग्लादेश के ढाका के मीरपुर के स्टेडियम के ऊपर। यहाँ पे बहुत अजीब अजीब से रिकॉर्ड है इंडिया के, वो, वो क्या होंगे उसके आगे बात करेंगे। मीरपुर के मैदान के ऊपर ये मैच हो रहा वाला है, यानी कि स्पिनर्स को यहाँ पे ज़्यादा मदद मिलेगा, ये चीज़ को फोकस करना है। आखिरी के जो यहाँ पे नौ मैचेस हुए हैं ना पचास ओवर के, वहाँ पे लगभग लगभग छः ऐसे मैचेस गए जहाँ पे हाई स्कोरिंग गेम हुआ है। तो अगर पहले इंडिया की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है तो मुझे लगता है कि तीन सौ के करीब का स्कोर बनाएगी, और वहीं अगर मुझे लगता है बांग्लादेश की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है तो ढाई सौ के करीब का स्कोर बना करके दे सकती है। वहीं अगर बात करें ए, कौन सी टीम जीत सकती है, मुझे लगता है इंडिया की टीम को जीतने के चांसेस ज़्यादा रहने वाले हैं। और यहाँ पे मुझे लगता है दो सौ अस्सी के करीब का आपको एवरेज स्कोर आखिरी के छः मैचेस में देखने को मिला हुआ है। अगर स्ट्रॉन्ग टीमें आमने सामने रही हैं तब की मैं बात करूँ, बांग्लादेश की टीम इस समय बहुत कमज़ोर नजर नहीं आ रही है, क्योंकि साकिब उल हसन भी इनकी टीम के पास है। साकिब उल हसन जो कि मीरपुर के मैदान के बाद पहला रिकॉर्ड है, ध्यान से सुना, पहला की फैक्टर है आपके लिए। साकिब उल हसन ने जो आखिरी के यहाँ पे मीरपुर के स्टेडियम पे सोलह मैचेस खेल रखे हैं ना, वहाँ पे इसको बॉलिंग से इक्कीस विकेट मिला हुआ है, यानी कि इसका बॉलिंग का रिकॉर्ड काफ़ी ज़्यादा शानदार है मीरपुर के स्टेडियम के ऊपर। तो इसको लेकर के जरूर चलना है। और मैं आपको कहूँगा आप अपनी टीम में कैब ईसी भी लेकर के चल सकते हो। पहला रीज़न, ये जो मैच होने वाला है बांग्लादेश के ही अंदर होने वाला है, बांग्लादेश की टीम के परफॉर्मेंस करने के और भी चांसेस बढ़ जाएंगे। दूसरा रीज़न, इंडिया के बहुत बड़े बड़े बॉलर्स जैसे कि जसप्रीत बुमराह हो गया, मोहम्मद शमी हो गया, कोई भी इस समय खेल नहीं रहा है, उसका युजवेंद्र चहल हो गया, कोई नहीं खेल रहा है, तो वहाँ पे साकिब उल हसन के रन बनाने के चांसेस और भी ज़्यादा बढ़ जाएंगे। उसके बाद इस समय बांग्लादेश की टीम का कोई भी बड़ा प्लेयर ज़्यादा खेल नहीं रहा है बल्लेबाजी में, तमीम इकबाल जैसा बड़ा प्लेयर खेल नहीं रहा है, तो साकिब उल हसन और भी ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस करके दे सकता है। उसके बाद यहाँ से देखो बल्लेबाजी ऑप्शन है विराट कोहली का एक और की फैक्टर जिसका रिकॉर्ड बहुत ज़्यादा शानदार है।
विराट कोहली ने आखिरी के जो यहाँ पे मीरपुर के स्टेडियम के ऊपर बारह मैचेस खेल रखे हैं ना, उसमें से चार ऐसे मैचेस गए जहाँ पे इसने सेंचुरी मारा हुआ है, तीन ऐसे मैचेस गए जहाँ पे इसने फिफ्टी किया हुआ है, बचे हुए छः मैचेस सॉरी पाँच मैचेस ऐसे गए जहाँ पे थोड़े बहुत रन बना के दिया हुआ है। यानी कि हर दूसरे मैच ये फिफ्टी प्लस की रिंग खेल करके देता है। मीरपुर का स्टेडियम इस समय विराट कोहली को बहुत ज़्यादा पसंद है और विराट कोहली का परफॉर्मेंस यहाँ पे आपको एवरेज देखने को मिला हुआ है सेवेंटी एट रन का। मीरपुर के स्टेडियम के ऊपर एवरेज है सेवेंटी एट रन का विराट कोहली का। तो ये चीज़ को फोकस करके चलना, विराट कोहली का इस मैदान के ऊपर बल्ला बहुत ज़्यादा चलता है। शिखर धवन, मैं आपको कहूँगा रोहित शर्मा हो गया, केएल राहुल हो गया, ऋषभ पंत हो गया, श्रेयस अय्यर हो गया, ये सबसे अच्छा परफॉर्मेंस आपको शिखर धवन करके दे सकता है। अगर आप शिखर धवन के आखिरी के बारह मैचेस का परफॉर्मेंस देखोगे ना तो उससे नौ ऐसे मैचेस गए हुए जहाँ पे इसने सत्तर के करीब पॉइंट्स दिलाए हुए आपको। फैंटेसी की मैं बात कर रहा हूँ, नौ ऐसे मैचेस गए हैं। तो इस समय पचास ओवर के मैचेस में, ओडीआई मैचेस में शिखर धवन और विराट कोहली से ज़्यादा फॉर्म है आपको कोई प्लेयर नजर नहीं आने वाला। लिटन दास, लिटन दास ने जो वर्ल्ड कप का मैच हुआ था आपको याद होगा, 27 बॉल पे 60 रन की पारी खेला। तमीम इकबाल जब नहीं खेल रहा है ना तो इस समय बांग्लादेश की टीम को से पहली बार कैप्टनसी कर रहा है, जिसका नाम है लिटन दास, यानी कि नया नया कैप्टन बना हुआ है। पहला मैच खेलेगा अपनी कैपेसिटी के तहत, तो आपके लिए काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस करके दे सकता है। अपनी कैपेसिटी के तहत सभी लोग अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, तो लिटन दास भी आपके लिए जरूरी प्लेयर रहेगा इस मैच के लिए, जो कि बल्लेबाज में ओपनिंग करेगा और एक तेज तर्रार पारी भी खेल करके दे सकता है और स्लो स्लो भी अस्सी नब्बे रन बना करके दे सकता है। अगर अगर श्रेयस अय्यर को नंबर फोर पे भेजा जाएगा ना तो इसका परफॉर्मेंस हंड्रेड परसेंट अच्छा रहेगा। लेकिन अगर इसका बल्लेबाजी क्रम फोर नंबर से फाइव नंबर पे कर दिया जाए और केएल राहुल को फोर पे भेजा जाए तो फिर श्रेयस अय्यर का गड़बड़ हो सकता है। ये चीज़ को फोकस करना है। रोहित शर्मा बिल्कुल फॉर्म में है नहीं, सामने की टीम के पास बहुत मतलब बहुत ही स्ट्रॉन्ग प्लेयर भी नहीं है, लेकिन फिर भी मैं रोहित शर्मा को लेकर के चलूंगा नहीं। आखिरी के बीस मैचेस आप इसके देखोगे तो उसमें से सोलह मैचेस में बुरी तरीके से फ्लॉप हुआ है। यही रीज़न है कि मैं रोहित शर्मा को लेकर के नहीं चलने वाला। मैं यहाँ से श्रेयस अय्यर को और यहाँ से लेकर के चलूँगा केएल राहुल को। अगर अगर इंडिया इंडिया की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है ना, पहले बल्लेबाजी कर रही है तो मैं केएल राहुल को लेकर के चलूंगा। वहीं अगर इंडिया की टीम पहले बॉलिंग कर रही है, ध्यान से सुना, अगर पहले बॉलिंग कर रही है इंडिया की टीम तो फिर मैं यहाँ से रहीम को लेकर के चलूंगा। एक ये चीज़ मेरे में जरूर होगा, क्योंकि ध्यान से सुना, अगर इंडिया की टीम पहले बॉलिंग कर रही है ना तो हो सकता है कि बांग्लादेश की टीम यहाँ पे 200 रन नहीं बना पाए या फिर इससे भी कम, तो ये चीज़ की पॉसिबिलिटी है। और मान लो कि अगर ये लोग ने ढाई सौ रन बना भी दिया तो मान लो कि विराट कोहली और शिखर धवन ये दोनों ने एक ने सेंचुरी मार दिया, एक ने सत्तर रन बना दिया, तो केएल राहुल की बल्लेबाजी पांचवें नंबर पर आएगी। अब पांचवें नंबर का जो प्लेयर रहेगा ना उसकी बल्लेबाजी आएगी कि नहीं आएगी, आएगी तो सिर्फ बीस पच्चीस रन के लिए आएगी। यही रीज़न है कि इसको मैं रिस्क लेकर के अगर इंडिया की टीम चेसिंग कर रही होगी तो के राहुल को ना लेकर के रहीम को लेकर के चलूँगा, क्योंकि पहले बल्लेबाजी करते हुए बांग्लादेश की टीम के रहीम की बल्लेबाजी आ जाएगी। और रहीम का भी जो एवरेज है पचास ओवर के मैचेस में वो पैंतीस के करीब का शानदार प्लेयर है, छोटे पैकेज नाम से फेमस है, तो बल्लेबाजी आपको शानदार करके दे सकता है। अभी फिलहाल मैं इस तरीके से प्लेयर्स को ले रहा हूँ। अब एक ऐसा प्लेयर है जिसके ऊपर मैं फिर से रिस्क लूंगा, उसके आगे बात करेंगे। उससे पहले देखो ये जो मैं टीम बना के दिखा रहा हूँ ये एक इनिशियल टीम है जो कि टॉस होने से पहले की टीम है। टॉस होने का लाइनअप आने के जो भी हमारी खुद की फाइनल टीम होगी वो मैं इसी तरीके से स्क्रीनशॉट के जरिए आखिरी के पाँच मिनट में अपने टेलीग्राम सर को फ्री में फाइनल टीम से कर दूंगा। आप भी उस टीम से खेल सकते हो। करना आपको कुछ भी नहीं है, आप जिस भी वीडियो को देख रहे हो उसके टाइटल को आप क्लिक करोगे या फिर टच करोगे तो आप सीधे सीधे डिस्क्रिप्शन में पहुंचोगे। सबसे ऊपर आपको हमारे टेलीग्राम सर का लिंक देखने को मिल जाएगा। इस लिंक पर क्लिक करके आप अभी कभी हमारे टेलीग्राम सर को फ्री में ज्वाइन हो सकते हो। ना मिले तो आप सीधे सीधे कमेंट सेक्शन में जा रहा है, सबसे पहला जो आपको कमेंट पिन किया हुआ देखने को मिलेगा उसमें भी आपको हमारे टेलीग्राम सर का लिंक देखने को मिल जाएगा। तो ज्वाइन जरूर कर लेना, क्योंकि यहीं पे मैं अपनी खुद की फाइनल टीम से करूंगा। जिस भी टीम से मैं खुद इस मैच के अंदर पैसा लगाऊंगा, आगे आने वाले मैचेस का भी आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। वहीं का मैं बॉलिंग ऑप्शन बात करूँ, मुझे लगता है कि इस समय इंडिया की टीम का सबसे मेन बॉलर आपको मोहम्मद सिराज देखने को मिलेगा, जिसने आखिरी मैच आखिरी मैच हमें मेगा विनिंग कराने में बहुत बड़ी मदद किया था। जो इंडिया के मैचेस चल रहे थे वहाँ पे मोहम्मद सिराज को कोई भी लेकर के नहीं चल रहा था, वहाँ पे काफ़ी अच्छा विनिंग किया था मैंने। तो मोहम्मद सिराज को लेकर के ज़रूर चलूँगा। मोहम्मद शमी समय खेलेगा नहीं, तस्कीन अहमद बाहर हो चुका है, मोहम्मद शमी और तस्कीन अहमद ये दोनों नहीं खेलने वाले, खेलेगा कौन? मुस्तफिजुर रहमान, एच महमूद, उसके बाद यहाँ से दीपक चहर, उसके बाद यहाँ से शार्दुल ठाकुर, शरीफुल इस्लाम, नासिर अहमद शायद खेल सकता है, नासिर अहमद और यहाँ से इबादत हुसैन, ये दोनों में से मुझे लगता है कोई एक प्लेयर खेलेगा। एक स्पिनर है तो वही दूसरा मीडियम फास्ट बॉलर है, तो दोनों से कोई एक ही खेलेगा। बाकी यहाँ से बात करें ऑलराउंडिंग ऑप्शन है, मुझे लगता है वॉशिंगटन सुंदर, जिसने हाल ही में जो इंडिया की सीरीज हुआ वहाँ पे काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी भी करके आया हुआ है और स्पिन बॉलिंग से भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करके आ रहा है। यहाँ से अक्षर पटेल, मेहदी हसन मिराज बल्लेबाजी भी कर सकता है और बॉलिंग से भी आपको एक स्पिनर बॉलर है, दस ओवर बॉलिंग पूरा करके देगा। महमूदुल्लाह जो कि अक्सर ही इंडिया के खिलाफ 40 से 50 रन की पारी हर मैच खेल के देता है। उसके बाद अफीफ हुसैन, इसका बल्लेबाजी क्रम थोड़ा सा नीचे है, थोड़ा सा नीचे इसका बल्लेबाजी क्रम सेवन नंबर पे आएगा, लेकिन प्लेयर इतना शानदार है ना कि कभी भी आपको 80 रन के करीब बना करके दे सकता है। तो ये चीज़ को फोकस करना है कि मेरा ये थोड़ा सा कंफ्यूज हो क्या अफीफ हुसैन को लेकर के चलूँ या फिर यहाँ से लेकर के चलूँ, यहाँ से महमूदुल्लाह या फिर मेहदी हसन मिराज, ये तीनों में से मैं किसी एक को लेकर के चलूँगा। अगर बांग्लादेश की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है तो फिर मैं यहाँ से महमूदुल्लाह को लेकर के चलूँगा, वहीं पहले बॉलिंग कर रही है अगर तो मेहदी हसन मिराज को लेकर के चल सकता हूँ। एक ये चेंज मेरे में हो सकता है। मैं, मैं अफीफ हुसैन को लेने का सोच रहा हूँ क्योंकि इंडिया के खिलाफ इसका परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा शानदार रहता है। अब इसका रीज़न नहीं मालूम, इंडिया के खिलाफ इसका परफॉर्मेंस हमेशा ही अच्छा रहता है। बॉलिंग ऑप्शन है यहाँ से मोहम्मद सिराज आपके लिए सबसे ज़रूरी प्लेयर रहेगा।
उसके बाद यहाँ से शार्दुल ठाकुर हो गए, शरीफुल इस्लाम जो कि डेथ ओवर में बॉलिंग करेगा, आखिरी उसमें बॉलिंग करता है, विकेट का बॉलर है। और आखिरी मैच भी जो इसका हुआ था वहाँ पे इंडिया के खिलाफ काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करके आया हुआ है। देखा फिर मैं लेकर के चलने वाला पचास ओवर के मैच का बादशाह प्लेयर आपको देखने को मिल सकता है इस मैच के अंदर। उसके अलावा यहाँ से आपके लिए एक और अच्छा प्लेयर रहेगा यहाँ से जिसका नाम है दीपक चहर। बाकी मैं आपको एक चीज़ कहूँगा, मुझे लगता है कि दीपक चहर और शार्दुल ठाकुर में से कोई एक फ्लॉप हो सकता है। यहाँ से श्रेयस अय्यर फ्लॉप हो सकता है अगर पाँचवें नंबर पर आए, लोकेश राहुल फ्लॉप हो सकता है अगर बल्लेबाजी में पांचवें नंबर पे आए, यानी कि दोनों में से जो भी फोर्थ नंबर पे आएगा ना, ये दोनों में से जो भी फोर्थ नंबर पर बल्लेबाजी के लिए आएगा मैं उसी को अपनी टीम में लेकर के चलूंगा। ये चीज़ के लिए मैं टॉस का इंतजार कर रहा हूँ। मुझे लगता है कि श्रेयस अय्यर को फोर और लोकेश राहुल को पांचवें पे भेजा जाना चाहिए। वहीं अगर मैं बात करूँ अपने, मैं किस प्लेयर को लेना चाहता हूँ अपनी टीम में, सबसे पहले तो मैं लेना चाहता हूँ यहाँ से मेहदी हसन मिराज को, उसके बाद मैं लेना चाहता हूँ यहाँ से वॉशिंगटन सुंदर को, उसके बाद मैं यहाँ से बल्लेबाजी ऑप्शन लेना चाहता हूँ अफीफ हुसैन को। लेकिन मैं अफीफ हुसैन, अफीफ हुसैन और यहाँ से महमूदुल्लाह, ये दोनों में से किसी एक ही प्लेयर को लेकर के चलने की सोच रहा हूँ, अफीफ हुसैन और महमूदुल्लाह में से। उसके बाद मैं यहाँ से केरल राहुल और रहीम में से किसी एक को लेकर के चलूंगा। ये चीज़ टॉस के ऊपर डिपेंड करेगा। इंडिया की टीम अगर पहले बल्लेबाजी करिए तो लोकेश राहुल को लूंगा, चेसिंग कर रही होगी तो रहीम को लेकर के चलूंगा। सेम वही श्रेयस अय्यर का भी अगर फोर पे बल्लेबाजी के लिए आएगा तो श्रेयस अय्यर को लूंगा, फोर पे नहीं आएगा तो किसी बांग्लादेशी प्लेयर जैसे कि अफीफ हुसैन या फिर वॉशिंगटन सुंदर। वॉशिंगटन सुंदर आपके लिए बहुत शानदार ऑप्शन इस मैच के लिए बन सकते हैं। दीपक चाहर के ऊपर मुझे थोड़ा सा शक है। बात करें अपने क्या वीसी के बारे में मैं किसको लूंगा, उससे पहले देखो मैं अपने पूरे पैसे जो है ना इस मैच के अंदर इलेवन चैलेंजर्स पे लगाना वाला हूँ। रीजन यहाँ पर आपको फैंटेसी के जितने भी एप्लीकेशन है सबसे ज़्यादा आपको लो एंट्री फीस देखने को मिलेगा। यहाँ पर मेरे कहने पर एक बार अपने हज़ार रुपये लगाओ, बिना हारी आपके सौ रुपये बचा लोगे। सिर्फ और सिर्फ एंट्री फीस के रुपये दस हज़ार रुपये लगाओगे तो बिना हारी आपके एक हज़ार रुपये बचा लोगे सिर्फ और सिर्फ एंट्री फीस के रुपये। उसके ऊपर से आपको चार से पंद्रह परसेंट जो बोनस के भी पैसों का यूज़ करने को मिलेगा। इलेवन चैलेंजर्स आपका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, जो अभी के भी से डाउनलोड करके आप मेरे साथ खेलना शुरू कर सकते हो। मैं भी इस मैच के अंदर अपने पूरे पैसे जो है ना इलेवन चैलेंजर्स पे ये लगाने वाला हूँ। और कुबेरा के तीनों पिक भी मैं अपने Telegram Channel को शेयर कर दूंगा, जिसमें आप पांच प्लेयर से किसी एक प्लेयर को चूज करके सेम नॉर्मल फैंटेसी की तरह एक प्लेयर को अपने पूरे पैसे लगा सकते हो। साकिब अल हसन के साथ क्या पर यहाँ से सोच रहा हूँ विराट कोहली को एज अ वीसी लेकर के चलूँ, बाकी आप इसको इंटरचेंज भी करके चल सकते हो। उम्मीद है दोस्तों के प्लेयर का पूरा एनालिसिस बता दिया। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। टॉस हो जाने का लाइनअप आ जाने तो हमारी खुद की फाइनल टीम से हो टेलीग्राम से को ज्वाइन हो जाना, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स से सबसे ऊपर पिन किया हुआ देखने को मिल जाएगा। ना मिले तो आप सीधे सीधे कमेंट करके पूछ लेना, उसका भी आपको रिप्लाई मिल जाएगा, यानी कि आपके पास लिंक भेज दूंगा।